आदर्श शिक्षण समिति बाड़मेर द्वारा संचालित ऑनलाइन क्लासेज में आपका हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन।
प्रभु के प्रभु के सम्मुख सम्मुख
प्यारे भैया बहनों, नमस्कार।
प्रभु
कक्षा चतुर्थी विषय हिंदी रचना अध्याय चार पिछले क्लास में हमने लिंग वचन का अध्ययन किया था।
प्रभु के स म अर्थ
आज हम काल का अध्ययन करेंगे।
ख
काल यानी टेंस।
समूह
काल क्रिया का वह रूप है जिससे उसके कार्य समय अवस्था का बोध होता है।
समूह झुका
जैसे मैं पत्र लिखता हूँ, मैंने पत्र लिखा था, मैं पत्र लिखूँगा। इन तीनों वाक्यों की क्रियाओं में तीन काल अर्थात वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्यत काल का बोध हो रहा है।
झुका देखते हैं। सदा सभी को
इस आधार पर हम काल के तीन भेद कर सकते हैं। यानी क्रिया का जो समय होता है वो बोलने से पता चलता है कि कौन सा वर्तमान काल में काम हो रहा है, कौन सा भूतकाल में है और कौन सा भविष्य काल में होगा।
सदा सभी को समय
काल के मुख्य रूप से तीन भेद होते हैं, वर्तमान काल, भूतकाल और भविष्य काल। वर्तमान काल कथन के समय क्रिया का साथ साथ होना वर्तमान काल है।
हैं? के पर पेपर है उनमें ना लिखाना।
जैसे राम फल खाता है, मीरा पुस्तक पढ़ रही है, मोर नाच चुका है। यानी वर्तमान काल में अभी जो कार्य है वो वर्तमान कार्य में चल रहा है। आज जो हम अभी भी जैसे राम फल खाता है तो उसका काम लगातार चल रहा है, बंद नहीं हुआ है, पूर्ण नहीं हुआ है। मीरा पुस्तक पढ़ रही है, पढ़ने का काम उसका जारी है। मोर नाच चुका है यानी अभी अभी जस्ट नाच चुका है।
आप
भूतकाल कथन के समय पूर्व क्रिया यानी व्यापार होना भूतकाल कहलाता। पूर्व क्रिया के आधार पर ही उसका पता चलता है। जैसे राम फल खाता था, राम फल खाता था वर्तमान नहीं है, भूत खाता था अब नहीं।
में
मीरा पुस्तक पढ़ रही थी। मोर नाच चुका यानी उसका नृत्य है वो पूरा हो चुका है। इसमें कोई क्रिया बहुत पहले हो चुकी थी, कोई अभी अभी हुई है और किसी के होने में अभी संदेह है कि वह पूर्ण हुई या नहीं का बोध होता है।
हाँ पीडीएफ ओ
जैसे लड़की गई होगी, गई होगी यानी संदेह है, तुम आते
हागी मावर व्हाट्सअप।
मैं दो आप।
तो मुझे पाते, यदि तुम आते तो मुझे पाते, यानी अभी इसमें संदेह हो रहा है।
दो बना दिया।
तीसरा है भविष्य काल। कथन के समय के बाद क्रिया का व्यापार होना भविष्य काल कहलाता है। जैसे राम फल खाएगा, यानी भविष्य काल का मतलब आने वाला कल, कल जो हम कार्य करेंगे वो भविष्य में होगा।
बना दिया। संस्कृत कौन हिंदी
सुधा पत्र लिखेगी, अभी लिखा नहीं, लिखेगी, भविष्यवाणी कर रही है। इस प्रकार आपके पाठ्यक्रम के अनुसार आपके मुख्य तीन कालों के बारे में विस्तार से हमने अध्ययन किया है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।
ठीक है।